नमस्कार दोस्तों आज विश्व योग दिवश पर आप सभी को हाद देख शुब करना हैं आप सभी स्वस्त रहें मस्त रहें इसी कामना के साथ आज योग की कुछ में हमारी जो की हुई गत्विधियां हैं योग और होमियोपैथी चीकिस्सा को ले करके उसके पारे में मैं बताना चाहता हूं हम लोग जो योग कराते हैं हमारे संस्थान पर हम लोग ठेरापेटिक योग कराते हैं ठेरापेटिक योग का मतलब होता है कि जिस बैक्टी को जो बीमारी है उसके लिए कौन सा योग चिकिस्सा में सहीयोग कर सकता है वह योग हम कराते हैं जैसे मैं ब पर दिखने की या दर्द की उनके लिए हम लोग भुजंग आसन करवाते हैं भुजंग आसन में करके आपको दिखा रहा हैं बहुत ही सरल है भुजंग आसन इस तरीके से आप अश्वानी से लुट जाएं और गर्दन को धीरे धीरे ऊपर लेकर के जाएंगे गर्दने जितना ले जा सके हो सके तो आप छठ को देखने का प्रयास करिए यह है हमारा भुजंग आसन इसी तरीके से जिन लोगों को कमर दर्द की परिशानी रहती है सेतु बंध आसन कराते हैं हमारा लंबर जो बैक का पर्शन होता है लंबर पर दबाव आने के कारण उनको परिशानी होने लगती है, पैरों में दर्द या सुन पन आने लगता है, उनके लिए हम लोग आसन कराते हैं, उसका नाम है सेतु बंध आसन, आप आसानी से का सकते हैं, इस तरीके से आप पैरों को मिला करके मोंड लेजिए, और कमर का पूर्षन आपको उठाना है, आ इसी तरीके से आप कमर को उपर उठाएंगे, और वाकस धीरे धीरे ले करके आएंगे, इसी तरीके से एक डूसरी परिशानी होती है लोगों को वेरिकोज वे, वेरिकोज वे, की काफी सारे पेशन्ट आते हैं, जिनमें महिलाएं भी हैं और पूरुष भी हैं, अगर वो सर्वांगासन करें, यह अर्धे सर्वांगासन है, जिसे पूरा सर्वांगासन नहीं हो सकता है, वो अर्धे सर्वांगासन भी कर सकता है, इससे काफी रहत मिल जाती हैं, इसी तरीके से हम लोगों को सवाशन कराते हैं, ध्यान कराते हैं, प्राणायाम कराते हैं, ऐसे 20 वर से अधिक का समय जो हो गया मेरा चिकित्स है कि यह समय उसमें होमियोपैथिक दवाईयों के साथ योग, प्राणायाम, ध्यान, नियमित रूप से मरीजों को कराते रहा हूं और मैंने पाया कि उनको बहुत लाव हुआ है यह समय चिकित्सा है जिस तरीके से योग का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है उसी तरीके से होमियोपैथिक का भी कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है अगर मैं बात करूँ अभी कोरोना काल की तो कोरोना में जो मरीज भरती थे अस्पतालों में भरती होने के बाद जब विश्चार्ज हो करके हमारे पास आये और उनको स्वास की परिशानी बनी रही या उनके फेपड़े में बदलाव रहा तो हमने उनको ब्रिधिंग एकसरसाइज करा और ब्रिधिंग एकसरसाइज से लोगों को बहुत लाब मिला पहले भी हमारे पास लोग अक्सिजनल लगा लगा करके आते रहे हैं मरेज जिनको आये लडी की परिशानी थी जिनको फाइब्रोसी साफ लंग की परिशानी थी और वो लोग सभी प्रकार के ट्रीटमेंट लेने के बाद भी जब ठीक नहीं होते थे तब हमारे पास ट्रीटमेंट के साहतु उनको और योग कराते थे ब्रीदिंग एक्सरसाइस कराते थे प्राणायम बत अते थे उससे उनको बहुत लाग गुए इसी तरीके से मैं शाइनेसस की बात कहूं जिनको साइनिस रहती थी उनको साइनसस के कारान यहां पर हेडेग होने लगता था जिसको हम sinus headache बोलते थे, sinus के operation के बाद लोग हमारे पास आते थे, उनको हमने होमेपथिक दवाईयां दिया और breathing exercise बताया, उनको प्राणायाम बताया, उससे उनको काफी लाभ मिला, इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ students में, जिनको याद्दास्त, lack of concentration, इस तरह की परिशानी थे कि याद्दास्त बहुत कम जोड थी, parents लेकर के आते थे कि यह कुछ भी पढ़ता है, याद नहीं रहता है, उनको हमने जब सवाशन और प्राणायाम कराया, तो बहुत अच्छा लाभ मिला, homeopathy में भी बहुत अच्छी दवाईया है, concentration के लिए, तो मैं आपको यह बता का डिशाडर्स रहता है, उनको भी हम homeopathic दवाईयों के साथ साथ योगी का और प्राणायाम और ब्रिधिंग एक्सरसाइज बताते हैं, साथ में हम खान पान का सलाह देते हैं, जिससे उनको काफी जल्दी रहत मिल जा रही है, तो आप अपने जीवन का हिस्सा बनाईए य 24 घंटे में कम से कम 24 मिनट योग अवश्य करें, आपको निश्चित रूप से कोई बीमारी पास आएगी हैं, योग दोल तरह के लोग कर सकते हैं, तो जो स्वस्थ हैं, स्वस्थ हैं के लिए कर सकते हैं, और जो बीमार हैं, बीमारी से छोटकारा पाने के लिए कर सकते हैं कि योग सभी के लिए अवश्यक है, हमारे जीवन में योग को अगर हम अपनाते हैं, तो हम यह आत्मा से परमात्मा की ओर ले करके जाता है, आत्मा से परमात्मा के मिलन को ही योग कहते हैं, थैंक्यो, भन्यवाद, नमस्का.